कि सब्सक्राइब टू मैं चैनल एंड प्रेस्टी बेल आइकॉन हालो फ्रेंट्स हाओ आयू आप लोग कैसे सब ठीक टक सबड़ी आपका दोस्वें गोज फिर प्रदेंट हो गया फ्रेंट्स आज हम लोग एक पतंग बनाने वाले हैं और यह पतंग जो है मुड़े तार यानी तोकिया पतंग बनाएंगे लेकिन इस पतंग को बनाने के लिए फ्रेंट्स मैं आपको बता दू कि हमने यह ब्लैक पेपर लिया है और यह ब्लैक पेपर बहुत अच्छा तो नहीं है लेकिन इस टेसनरी सौप में ऐसा ही पेपर मिलता इस अच्छा मैं है इसको लेकर के जो है हम इसके उपर रखेंगे और इसके उपर रख करके चारो तरफ से निशान लगा करके इसकी कटिंग करेंगे यह देखिए मैंने इसके इसके उपर रख दिया और मैं क्या करूंगा पेंसे इस तरह से सारा इसका निशान लगा करके कटिंग करके आपको दिखाता हूं कि इसका रास्ता रोप रहा हूं ताकि अपने घर की तरफ जाए कि यह देखिए फ्रेंट्स इस तरह से सारा निसान लगाऊंगा मैं और चारो तरफ निसान लगाने के बाद जो इसकी कटिंग करूँगा मैं अगर मेरे को फ्रेंट्स पेपर अच्छा मिल गया होता तो बहुत अच्छा रहता लेकिन स्टेशनरी सॉप में इस अच्छा पेपर मिल नहीं सकता यह देखिए फ्रेंट्स यह मैंने फर्मालक कर दिया और फर्मालक करने के बाद यह देखिए इस पर निशान लग चुका है आप देख सकते हैं कि निसान किस तरह से लगा है अब इसकी हम कटिंग करके आपको दिखाते हैं फटा फट यह देखिए फ्रेंट्स मैं इसको जहां पे हमने निसान लगाया था वहां से कटिंग करना सुरू कर दिया है और यह देखिए इस तरह से कटिंग करना है आपने और युर पूरा कटींग करना है。 ये देखिए मैंने ये कटींग कर दी है और कटींग करने के बाद ये से 스ेट मिला है अब इसको हमने तोक पतंग बनाना है तो च én के लिए हमारे को भॉबलम न दूसरे रंगल का कागज Church चाहिए था लेकिन मेरे पास बहुत ही चोटriver we यह बहुत ही छोटा है क्योंकि यह देखिए आप देख सकते हैं बहुत छोटा है इससे तो हो नहीं पाएगा बहुत छोटा सा तोक बनाना पड़ेगा तो मैं सोच आँ कि इसी थेले से बना दू कोई दिक्कत तो है नहीं इसकी थेल यह एक अन्वलफ है और इसको अम लोग क थेले की भी कटिंग करके से जो है इसका बना सकते हैं साइद यह इतने हिसे में तोक आ जाएगा यह एक थेला है और पहले इससे हम ट्राइब करते हैं देखते हैं काफी बड़ा निकल ला एसे साइद हो जाएगा पूच भी बन जाएगा और इसका जो उपर का मुड़ेद करता रहे वह भी बन जाएगा आफ यह काफी बड़ा निकल आया दिखने में नहीं लग रहा था दिखने में तो बहुत छोटा लग रहा था लेकिन यह काफी बड़ा है तो चलिए फ्रेंट्स अब क्या करते हैं हम इसका जो है सबसे पहले इसको हम इस तरह से फोल्ड करते है यह आगाज हटा दें इसकी अपकोई ज़रूरत नहीं है इसको फोल्ड करते हैं और करने के बाद जो है इसके जो है हम एक मैं यह देखिए फ्रेंड्स ऐसा है यह इसको फोल्ड कर लिया और फोल्ड करने के बाद यहां से हम इसकी कटिंग करेंगे तो अब जितना बड़ा हमको कटिंग करना उस हिसाब से जो है हम इसका हिसाब बना लेते हैं और बना करके यह देखिए फ्रेंड्स इसकी जो है हम यह इस तरह से कि यह देखिए फ्रेंड्स और यह इसका हमारे को इस तरह से एक बड़े से तोक का वो मिल गया है अब इसको क्या करेंगे हम लोग इसको इसके उपर लगाएंगे और ठीक इसी से एक फर्मा काट लेंगे यह देखिए फ्रेंड्स इसको इसके उपर इस तरह से रखेंगे और इसकी कटिंग थोड़ी सी बड़ी करनी पड़ेगी फ्रेंड्स पहले बतादा दूं आपको लितना बड़ा यह कटा है उससे थोड़ा सा बड़ा कि आएगा पॉट इसके इस हिससे को भी हम थोड़ा सा हलका सा बड़ा काटेंगे क्वाइब कि यह देखिए फ्रेंड्स हमने इसको काट लिया और काटने के बाद यह निकला इसको हम इसको जोड़ेंगे और इसको जोड़ेंगे किसी से फेवी कॉल वगारे कुछ लगाकर इसको pozicam लिए को दिखाते हैं उसके वी lightермी। यह इसको हम लोग लोग इसको इसके उपर चिपका देंगे और चिपकाईगे कैसे आप यह देख लीजिए बिल्कुल इसका जो सेंटर है इसका हम सेंटर निकालते हैं और पतंग का जो सेंटर के साथ इसके सेंटर को मिला देंगे और पहले सेंटर निकालना चाहिए था हमारे को हमने यह गलती करी है और कोई बात नहीं सेंटर अभी भी निकल जाएगा तो सेंटर कैसे निकालते हैं वह हम आपको बता दे अगर सेंटर में निखालेंगे तो फ्रेंट्स क्या होगा कि एक दम एकूरेट नहीं आएगा यह देखिए फ्रेंट्स हमने ही इहां पर कटाफ़ लगा दी कटाफ़णे से पता चल गया किस इनटर यां पर है तो इसका सेंटर ही पै यह अ पी पता आप लोगों को पता ही यह देखिए हमने जोड़ दिया इसको और यह ऐसा हो गया अब इसका जो है इस पे हम लोग कमान और ठड़ लगा देंगे और यह देखिए फ्रेंड्स यह इस तरह से जुड़ गया और इस पे यह हमने निकाल लखा है ठड़ा थोड़ा सा बड़ा हो गया कोई दिक्कत नहीं है अब ठड़े पे क्या करेंगे हम लोग टेवी कॉल लगाएंगे अगें और फेवी कॉल लगा करके आपको जोड़ के दिखाते हैं और फ्रेंड्स देखिए इस पर हम लोग फेवी कॉल लगा दे रहे हैं और फेवी कॉल लगा करके जो है इसके पूरे जो इसका ठड़्डा है ठड़्डे में फेवी कॉल लगा दिया है और मकर संक्रांती का कोहर से पहले इस तरह की पतंग आप लोग अपने घर पर बना सकते हैं और यह बनाना बहुत मुश्किल नहीं है अ यह देखिये फ्रेंडिस हमने इस पर थड्डा बैठा दिया है अब यह सूख जाएगा और अब हम लोग जो है इस पर कमान लगाएंगे और कमान इसका इस तरह से लगाएंगे यह देखिए तो अभी मैं कमान आप लोगों को लगा करके दिखाता हूं इसका फ्रेंड्स देखिए अभी ये जो एंवलप था लिफाफा था और इसमें से जो है हम लोग इस तरह से जो है समय साइज करेंगे की ईकोछ आप निकार लेंगे अवर एक दम इकवेल सइज होना चाहिए है यह थोड़ा सा मोटा पतला है फोण लोग एकवेल साइज करेंगे और कि अ यह देखिए फरेंड्स इस तरह से जो है और यह मिसको काट लेंगे यहां से काट लिया और यह इसको भी यानि यह पिर एक और और आपको जोड़ कर दिखाटी यह मारकेट के बतंग से डिफरेंट है यह मैं बहुत आसान तरीका बता रहूं आप लोग को बनाने के लिए जो आप गर पर भी बना सकते हैं अब हम लोग किया करेंगे यहां से 5 इंच लेंगे ही स्केल में 5 इंच यह अपर दिखा रहा है आप देख सकती है यह तो पांच इंच की दूरी पर हम लोग एक निशान लगा देंगे इस तरह से यह देखिए मैं लगा दिया इधर इधर से भी 5 इंच की दूरीं पर एक इन बखल को तयार करेंगे, यह देखिए मैं ने हैं पर तयार कर दिया, अगर ब्लेक कलर का ही लगा तो थार एक पर अच्छा कर के लैकिन बखल उर तो निसान के भीतर की तरफ लगाएंगे उस तरफ नहीं लगाएंगे तो निसान के भीतर की तरफ लगा रहें और अब फिर अगेन जो है एक बकल हम इधर लगा देंगे एक दम कॉर्णर पर यहां बे और यह वाला बिल्कुल एक दम कॉर्णर पर लगाना है इस तरह से यह कि अगया और और बीकालत यह हम लोग लगाएंगे तो इसको अगेन हम लोग जो है भीतर की तरफ लगाएंगे यहां पर अपनी निशान लगाएंगे मिसान से भीतर की तरफ रहेगा तो अब इसके तो छो घो जो है हम लोग इसको जोड़ देते हैं और जोडाएंगे कैसे जोडाएंगे एक हम थोड़ा सा सूर्म ही को लाइधे हैं और यह जादा यह को लागानने से फिनिसिंग हो जाएगी यह दोनों ही प्रॉब्लम मैं और यह देखिए यहां पे जो है इस तरह से हम इसको लगा देंगे लगाने के बाद जोесто अपने इस पेपर को यहां पर रखना है हमारा्यो की यह को इधकी इसको इस तरह से बिल्कुल एक दम लंव रखेंगे आप यह देखिए इसको आप ऐसे करके आप माउंट कर देंगे यह इस तरह से आप माउंट कर देंगे हम आपको बहुत ही आसान तरीका बता रहें जिसको आप अपने घर पे कर सके ऐसा तरीका बता रहें यह देखिए अभी इसको आप ऐसे जुड़ने देंगे यह जुड़ तरह से चिपका देना है और थोड़ी देर ऐसे करके दोनों तरफ पकड़ लेना और एक से लेकर के पचास तक गिनती गिन लेना जैसे ही 50 पूरा होजा दोनों हाथ अपना हटा लेना यानी जूड़ जाएगा और फिर अगें जो आपने इसको जोड़ा है इसको इसके उपर चुन है इस तरह से माउंड कर देना और इस वाले को इस वाले को जो है इधर से माउंड कर देना यह देखिए यह जो है इसको भी 123456789 10 ऐसे करके 50 तक गिन करके इसको दबा के रखना और फिर उसके बाद छोड़ देना और अधुकोल का जोड़ बहुत पक्का है यह यह भ काटना जरूरी है यह काट दिया मैंने इसको काट करके फेक देता हूं किसी काम का नहीं है और अब फ्रेंट्स जो है यहां पर हम आपको पूछ लगा करके दिखाते हैं कि पूछ कैसे लगेगा फ्रेंट्स अभी देखिए हम लोग इसका पूछ बनाने जा रहे हैं और पतंगी कागज ही यूज करते लेकिन अब पतंगी कागज है नहीं तो इस करके हम यह लीफापे कही जो पेपर है इसको ही हम लोग यूज कर लेंगे और अभी मैं करने के अब आप लोग को करके दिखाता हूं इस पर थोड़ा डिजैन वर्क कर दूँगा मैं डिजैनर को पता चल जाएगा यह देखिए यह साइज में छोटा बड़ा हो रहा है तो इसको हम लोग यहां से कटिंग कर देंगे जब कटिंग कर देंगे तो इक वेल साइज का हो जाएगा यानि चारों तरफ से एक तरह दिखेगा यह यह देखिए फ्रेंड्स और यह इसका पूछ है और तो चलिए अब हम लोग इसमें बच्चों ने ना पता नहीं लिखाई पढ़ाई कर रखी है क्या इस पर लिखा हुआ है चेन्ने ना पर नहीं क्या लिखा हुआ है 180 रुपे भी लिखा हुआ है खेर इसको हम लोग भीतर कर देंगे तो यह दिखेगा नहीं और वो चन्ने लिखा हुआ है तो वो चन्ने जो है वो भीतर चिप जाएगा 180 रुपए भी लिखा हुआ था पता नहीं 180 रुपए का क्या था भगवान जने यह देखिए इसको हम इस तरह से जो है इसका और इसमें हम लोग थोड़ा से डिजाइन वर्क कर देते हैं यहां पे जो है गोला कट मार देते हैं और तो इससे क्या होगा कि तो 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 आज कर लोग थोड़ा सा आज कर लोग थोड़ा सा आटिस्ट भी हो गए हैं जो काइट मेकर से वाटिस्ट भी हो गया वो कुछ ना कुछ डिजाइन वगरा डालते रहते हैं तो चलिए फ्रेंट्स आप तो इसको हम लोग फेवी कॉल लगाए करके आपको जोड़ के दिखाते हैं लेकिन जोड़ने से पहले घुर्द्स थोड़ा सा चेल देता हूं छील कर कि इसको थोड़ा सा पतला करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा मोटा है ये चलिए ये तो ठीक है इसको भी थोड़ा सा करना पड़ेगा अब ओके है और ये लिजिए हमारी पतंग का पूझ भी लग जाएगा प्रेंट आपको एक बात मता दूँकि कि इस तर से धागा भी लगाया जाता है पतंगे चारों तरफ दागा लगाया जाता है आप इस तर से सारा थ्रेड लगाया जाता है लेकिन हमने पतंग को रखना नहीं है पतंग को अभी बनाना है और भी उड़ा देना है धागा वागा इसलिए लगाते हैं अगर पतंग को भी इसमें नहीं लगाई इस पर टेप लगा देंगे आपको ज्यादा इजी रहेगा वह आसान प्रोसेस रहेगा तो हम लोग सारा आसान प्रोसेस से ही काम करते हैं ताकि हर कोई बना सके इस तरह की पतंग हमारी यहीं सोच रहती है तो चलिए फ्रेंड्स आप जो है हम लोग इधर वाला हिस्सा है उसको हम लोग पहले चिपका देंगे और इधर वाले इससे पर तीली रख देंगे तो बहुत आसान है ना देखिए कितना आसान कर देतों सब काम आप लोग का और आप लोग इस तरह से जो है पतंगी अपने घर पर ही बनाईए और जैसा डिजाइन चा बग गया थोड़ा अपने सकल दिखा दो कैसे चिपके होँँ ठीक है अब इधर वाला जो है हम इसको यहां पर रख देंगे इसके ओपर यह तो तीली को रखने के लिए यहां पे चिपका नम को पड़ेगा थोड़ा सा इसको यह देखिए यह हमने यहां पर फेव लगा द प्रेविकॉल कुछ ज्यादा ही लग गया एनीवे कोई बात नहीं चलिए ठीक है थोड़ा वो ज्यादा लग गया तो कोई फरक नहीं पड़ता इतना यह दस रुपे का तो ट्यूब आता ही है सारा अब कितना नुक्षान हो जाएगा विखास ज्यादा नुक्षान थुड़ी नहीं होगा यह देखिए यह तैयार आपका तो फ्रेंट्स मैं आपको बता रहा था कि अगर आपने बहुत लंबे अड़से के लिए पतंग रखना है तो यहाप इस तरह से धागा पूरा लगा जाता है ताकि पतंग इस्टेबल रहे लेकिन हमारे को हाथ क्यात उड़ा करके जो है प्रेंट्स मैं आपको बता दूँ कि इस तरह से पतला पला ट्रांसपरेंट टेप लेकर के जो है यह धागे काम करेगा जो आप धागा लगाना चाहा रहे थे उस धागे की जगे यह लगा दीजेगा धागा लगाने में थोड़ा सा जो है आपको दिक्कत आ सकती है लेकिन पतंग भी नहीं फटेगी और ऐसे भी हम लोग टेप लगाते ही है पतंग में यह देखिए इधर वाला मैंने इधर लगा दिया और यह लीजिए आपका पूरा एकदम तयार हो गया और अगर आप जरूरत समझे तो थोड़ा सा थोड़ा यहां पर भी टेप लगा दे यह मैंने यहां पर इसको लगा करके यहां पर थोड़ा सा लगा करके और इधर से मैं माउंट कर दूंगा तो यह देखिए यह मैंने यहां पर माउंट कर दिया यह यहां पर इसको कवर कर लिया और थोड़ा सा जो है यहां पर थोड़ा टेप लगा देता है यह जो पतंग हमा हमारा जो है पतंग बिल्कुल तयार होने वाला है अपि हम लोग इसको उड़ा करके दिखाएगा आप लोग को हवा बिल्कुल भी नहीं है हवा का भट्टा बैठा हुआ है बिल्कुल आज पता नहीं जब भी मैं कोई पतंग बनाता हूं तो हवा ही बैड़ जाता है यह लड़ाईए चाहे दूर ले जाकर के लड़ाईए यह बिल्कुल एकदम टना टन है बिल्कुल एकदम लपकत दार है और इधर से भी ठीक है इधर से हलका समय ठड़ा मोड देता हूं इसका यह अब इसमें करना उना बात के आपको उड़ा कर दिखाते हैं यह देखिए हम लोग अब इसका करना बात देते हैं फटा फट और करना बात करके जो है इसको ऊपर ले जाके उड़ाएंगे हवा का डारेक्शन इधर है अगर इधर डारेक्शन होता तो यहीं से उड़ाता लेकिन और आसमान में काफी सारे बादल भी आ रहे हैं तो इसलिए फटा फट इसको उड़ा उड़ा करके आप लोग को दिखा देते हैं और इस तरह का तो आप लोगोंने पहले नहीं देखा होगा क्योंकि यह डिफरेंट तोख है और यह बहुत पहले इस तरह का तोग बना करता था और समय समय के हिसाब से जो है चीजे बदलती रहती है और अब यह इसको डिजाइनर तो कहते हैं हम लोग यह लिजे फ्रेंट्स करना भी बद गया पतंग भी तयार है बस अब इसको सिर्फ उपर ले जाकर के उड़ा करके हम आपको दिखाएंगे और यह हमने इसका पैरलल करना बाद दिया और यह फंदा लगा दिया और इसका यह हिससा काट लिया और यह आप उड़ने को बेच मणाले काट लूख साथ और यह इसको फ़स द क्यूंक है क्योंको टीकर यह पेलानी तो लोग को पता चलेगा किसो को बनाया किसने है इसको बनाया सोमेन घुस नहीं और इसे सोमेन खुस का मौहर इदर लगा दिया मैंने और एक मौहर हम एर बहुत क्लियर आयाए की मानी है अगया ठीक है चलिए अब इसको लोगा कि देखते हैं कि उढ़ने में कैसा है यह लाल रंकी सदी इसको मन्झा समझने की गलती मत करिएगा और कि अभी हम लोग इसको लाते उड़ा करके देखते है कि उढ़ने में कैसा है प्रेंट्स हम लोग अब उपर वाले चट पे आ गए हैं और इसको हम लोग उडाने लग रहे हैं और देखिए यह उड़ने में कैसा है उड़ता भी एक ही नहीं उड़ता है और वाव यह तो बहुत बढ़ियां उड़ रहे हैं क्या बात है वाई आप लोग मकर संक्रांती पे और लोडी पे बसंत पंचमी में इस तरह की पतंग बनाईए और बनागर के घर पे बनाईए और मार्केट से खरीदने की जरूरत ही नहीं है यह पांच छे रुपे की पड़ेगी पॉने की पतंग है वाउ बहुत मस्त वोड़ राए फ्रेंड्स अभी इसको हम लोग हाँ चक्कर बहुत बढ़ी आए है यह भी चक्कर बहुत बढ़ी आए है वाउ राइट लेफ्ट का कॉमिनेशन देखते हैं यह आपका जो है राइट का कॉमिनेशन था बहुत अच्छा नीचे से गुसेगा अब लेफ्ट का कॉमिनेशन देखते हैं लेफ्ट का कॉमिनेशन भी बहुत अच्छा है अगेन लेफ्ट का कॉमिनेशन देखते हैं और फ्रेंड्स से खीच मार करके देखते हैं वाउ बहुत बढ़िया पतंग है फ्रेंड्स आप लोग खुदी घर पर बनाईए पूरा हिंदूस्तान के अंदर हर घर में टैलेंट मौजूद है बस यह है कि हम लोग अपने टैलेंट का इस्तेमाल नहीं करते हिंदूस्तान की जितनी आवादी सारे के सारी आवादी जो है टैलेंटेड है बहुत बढ़िया पता है फ्रेंट्स गद्दा मारता हूँ एकदम ताजी बनी है बिल्कुल और यह देखो कितनी अच्छे उड़ रही है क्या अच्छा राइट चक्कर ले रहा है लेट चक्कर भी उतना ही अच्छा ले रहा है राइट चक्कर अगें लेट चक्कर अगें बहुत बढ़िया है फ्रेंट्स इसका पेपर अच्छा नहीं है उसके बहुत जूद भी पतंग बहुत अच्छी बनी है यह देखे है फ्रेंट्स आपका पतंग नीचे उतर गया वीडियो कैसा बना है वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को सेर भी करना अपने फ्रेंट्स के साथ और मकर संक्रांती पे ऐसी पतंग बनाने की कोशित करना मकर संक्रांती ही नहीं लोडी पे भी पहले तो लोडी फिर मकर संक्रांती फिर भसंत में इस तरह की पतंग आप अपने घर पे बनाईए और मेरे चैनल को सब्क्राइब करना बिल्कुल मत भूलना बहुत जल्दी हम आपको अगले वीडियो के अंदर मिलते हैं तब तक के लिए बाई